नमस्कार, राधे राधे दोस्तों, awesome collectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि शुक्रवार का दिन अगर आप ये सरल उपाय कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसने लगेगी और आपकी जीवन की सारी परेशानियां कोसों दूर भाग जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी प्रकार की रोचक जानकारियाँ हम आप तक पहुँचाते रहें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी की आराधना के लिए बेहद महत्व रखता है। शुक्रवार के स्वामी शुक्रदेव हैं। अगर आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह की स्थिति अच्छी होती है तो जीवन में धन्य धान्य संतान की कोई परेशानी नहीं होती है, क्योंकि शुक्रवार शुक्र ग्रह की प्रकृति राजसी मानी जाती है। शुक्रवार का पूरा लाभ पाने के लिए कुछ आवश्यक उपाय करना जरूरी होता है। इस दिन विधि विधान से माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इससे माँ प्रसन्न होकर भक्तों को धन्य धान्य से परिपूर्ण कर देती हैं। आप भी अगर जीवन में संकटों से गुजर रहे हैं और शुक्र की स्थिति ठीक नहीं है तो इन उपायों को एक बार अवश्य करके देखें। दोस्तों, शुक्रवार के दिन सबसे पहले सुबह उठकर स्नान करें और माँ लक्ष्मी को नमन कर श्वेत वस्त्रों को धारण करें। इसके बाद माँ लक्ष्मी की तस्वीर के सामने खड़े होकर श्री सूक्त का पाठ करें। माँ लक्ष्मी के पूजन के दौरान उन्हें कमल का फूल चढ़ाएं। तीन कुमार कुंवारी कन्याओं को शुक्रवार के दिन घर पर आमंत्रित करें और उन्हें खीर खिलाएं। उन्हें दक्षिणा देने के साथ ही पीला वस्त्र देकर विदा करें। ऐसी धार्मिक मान्यता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जल्द ही प्रसन्न हो जाती हैं और आपके घर को धन्य धान्य से परिपूर्ण कर देती हैं। दूसरा जो उपाय है वह है शुक्रवार के दिन काली चींटियों को शक्कर डालने से रुके काम बन जाते हैं। अगर आपका कोई काम लंबे समय से अटका हुआ है तो ग्यारह शुक्रवार तक काली चींटियों को शक्कर के दाने डालें। ऐसा करने से आपके सारे रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है कि अगर पति और पत्नी के बीच लंबे वक्त से नहीं बन रही है तो दोनों के बीच काफ़ी तनाव रहता है, तो ऐसी स्थिति में बेडरूम में प्रेमी पक्षी के जोड़े की तस्वीर लगाना चाहिए। इससे आपको अवश्य लाभ होगा। घर में धन संबंधी कोई भी कार्य करने अगर निकल रहे हैं तो मीठा दही खाकर निकले, इससे काम में किसी की बाधा नहीं आती है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा करने से आपको किसी तरह की कोई भी काम में अड़चन नहीं आएगी और आपका काम पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थे माँ लक्ष्मी के दो बहुत ही सरल उपाय जो कि हमें शुक्रवार को करने हैं। अगर आप ये उपायों को करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जीवन में जो चल रही परेशानियां हैं वो कुछ हद तक कम हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, ये बेहद ही आसान उपाय हैं जो कि कोई भी कर सकता है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जय माँ लक्ष्मी। धन्यवाद।